हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग? बहुत बहुत स्वागत है आप सबका Victory Mentorship के यूट्यूब चैनल पे। और जैसा कि कल की क्लास में हमने कहा था कि बायोलॉजी यानी जीव विज्ञान के संपूर्ण रिवीजन वीडियो का पार्ट टू लेके आऊँगा। पार्ट वन की क्लास आपने देखा होगा, उससे बहुत सारा टॉपिक का रिवीजन हो गया होगा और जो बचा हुआ टॉपिक था उसको लेके हम आ जाए हैं। इसके बाद एक वीडियो और होगा लगभग 20-25 मिनट का, जिससे बोटनी का रिवीजन हो जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। बहुत ज़्यादा अब एग्जाम का टाइम बचा नहीं है, तो ऐसे ही रिवीजन वीडियो सभी सब्जेक्ट का आएगा और 15 मिनट, 20 मिनट, 25 मिनट अगर सुन भी लेंगे तो बहुत सारी चीज़ें याद हो जाएंगी। तो चलिए शुरू करते हैं। आज के टॉपिक से है अंतःस्रावी एवं अंतःस्रावी ग्रंथियां एवं मानव हार्मोन। तो जो मानव शरीर में केमिकल्स का जो निर्माण करती है उसी को ग्लैंड या ग्रंथियां कहते हैं। और ये निर्माण जो करता है वो जूस के रूप में या एंजाइम के रूप में या हार्मोन के रूप में। तो आप देखेंगे प्रीवियस ईयर के सेट में कि जितने भी ग्रंथियां हैं उनकी अवस्थिति या लोकेशन और उनसे संबंधित प्रश्न पूछे हुए हर एग्जाम में लगभग रहता है। तो ये बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक है, इसलिए हमने इसको विस्तार से लिया है। तो शरीर में जितने भी ग्रंथियां हैं उन सबको और उनकी अवस्थिति को एक बार देखिए। हाइपोथैलेमस ग्रंथि, पीयूष ग्रंथि और पीनियल काय ग्रंथि, ये तीनों जो है वो मानव ब्रेन में यानी गर्दन के ऊपर वाले पार्ट में। फिर देखेंगे थायराइड ग्रंथि और पैराथायराइड ग्रंथि, ये गले वाले पार्ट में। नेक्स्ट देखेंगे थाइमस ग्रंथि और पेनक्रियाज या अग्नाशय। तो थाइमस ग्रंथि जो है वो चेस्ट में और अग्नाशय उदर गुहा या एब्डोमिनल कैविटी। नेक्स्ट देखेंगे एड्रिनल या अधिवृक्क ग्रंथि, ये किडनी या वृक्क के ऊपर। नेक्स्ट गोनेड्स लैंगिक जनन ग्रंथि, ये हाथों के नीचे। तो मैं फिर एक बार कह रहा हूं कि ये जो क्वेश्चन इससे पूछेगा वो ऐसे ही पूछेगा, ये ग्रंथिया का नाम दे देगा और लोकेशन पूछेगा कि शरीर में कहाँ अवस्थित है। इससे जो विस्तार से क्वेश्चन पूछता है वो नीचे देखेंगे। जैसे एडिनल ग्रंथि है, तो इसको आपातकालीन ग्रंथि, बॉडीगार्ड ग्रंथि, करो या मरो ग्रंथि, जीवन रक्षक ग्रंथि, थ्री एस फोर एस ग्रंथि कहते हैं। और सेम टू सेम यही शब्द में प्रीवियस ईयर एग्जाम में क्वेश्चन पूछे हुए हैं। तो अब देखिए इसको विस्तार से जानने के लिए एक ग्रंथि की क्लास ही, ग्लैंड की क्लास ही पूरे लगभग एक घंटा का होगा, तो उतना समय अभी नहीं है। बाकी जो शब्द जैसे लिखे हुए हैं वैसे ही आप देखिएगा प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन में वैसे ही आए हुए हैं, तो ऐसे ही तीन चार बार आप देख लीजिएगा तो याद हो जाएगा सीधे फैक्ट। अब देखेंगे पीयूष ग्रंथि, कई बार पूछ चुका है, इसको मास्टर ग्रंथि कहते हैं और ऊपर के सात ग्रंथियों को ये नियंत्रित करता है। हाइपोथैलेमस, और देखिएगा प्रीवियस ईयर में जो पीयूष ग्रंथि है उसका शेप भी पूछे हुए हैं, तो कैसा शेप होता है, मटर के दाने जैसा। नेक्स्ट देखेंगे हाइपोथैलेमस, इसको मास्टरों का मास्टर ग्रंथि कहते हैं। नेक्स्ट पीनियल ग्रंथि, इसे मानव शरीर का तीसरी आंख कहते हैं। नेक्स्ट सबसे बड़ी जो ग्रंथि है मानव शरीर में वो लीवर है। तो बहुत मुश्किल नहीं है, दो तीन बार देखिएगा तो पूरा याद हो जाएगा। एक बार फिर से याद करा देता हूं। हाइपोथैलेमस, पीयूष ग्रंथि और पीनियल का है, ये तीनों मानव ब्रेन में होता है। थायराइड ग्रंथि और पैराथायराइड गले वाले पार्ट में, थाइमस ग्रंथि चेस्ट में, पेनक्रियाज या अग्नाशय उदर गुहा या एब्डोमिनल कैविटी, एड्रिनल या अधिवृक्क ग्रंथि ये किडनी के ऊपर, गोनेड्स आंतों के नीचे। बहुत मुश्किल नहीं, एक दो बार देखिएगा याद आ जाएगा और सेम क्वेश्चन रहता है। आप देखेंगे स्केलेटल सिस्टम या कंकाल तंत्र, तो इससे सीधे सीधे क्वेश्चन रहता है। बोन्स या अस्थियां से संबंधित जो स्टडी है उसे ऑस्टियोलॉजी कहते हैं। सीधे सीधे क्वेश्चन में रहेगा हड्डियों या अस्थियों से संबंधित अध्ययन क्या हो जाएगा, ऑस्टियोलॉजी। और ऑर्थोलॉजी ये क्या होता है, जो अस्थियों में रोग होता है उससे संबंधित जो अध्ययन होता है उसे ऑर्थोलॉजी कहते हैं। मनुष्य के शरीर में युवा अवस्था में कितने दो, टोटल दो सौ छह हड्डियां होते हैं। और उनसे जो पीटी का फैक्ट क्वेश्चन है वो देखिएगा प्रीवियस ईयर में, सबसे लंबी हड्डी फीमर जांग वाली, सबसे छोटी स्टेप्स कान की, सबसे पतली फेबुला पैर के निचले हिस्सा, मूवेबल हड्डी पटेला ये घुटने वाली, मजबूत सबसे जो हड्डी है शरीर की वो जबड़े की हड्डी।
सबसे भारी ये भी फीमर ही है। यू आकार की हड्डी हायोड जो गले में है, और सबसे बड़ी चेहरे की हड्डी जो है वो मैंडिबल। टोटल खोपड़ी में अस्थियों की या खोपड़ी की जितनी हड्डी है उसका नंबर पूछे हुए थे तो कितना हो जाएगा? 29। और रिब्स या पसलियों की हड्डी की संख्या पूछे रहेगा तो 12 जोड़ी और एक स्टर्नम यानी 25। तो एक बार इसको भी देखिएगा तो याद हो जाएगा, बहुत मुश्किल नहीं है। नेक्स्ट देखेंगे मानव श्वसन तंत्र। इससे क्वेश्चन रहता है, बहुत ज्यादा नहीं रहता, पर क्रम में सजाने के लिए दे देता है। जो श्वसन तंत्र का हमारे शरीर में सिस्टम है उसे ऑप्शन में दिए रहेगा और सिस्टम में ऊपर नीचे करके देखा, जैसे प्रथम ऑक्सीजन नाक से लेते हैं तो पहले नाक, उसके बाद ग्रसनी, फिर लैरिक्स, वायु नलिका, इसी को क्रम में ऊपर नीचे आगे पीछे करके दे देगा ऑप्शन ए बी सी करके, और वहीं पे गलत हो जाता है। नेक्स्ट देखेंगे एक मिनट में जो वयस्क मनुष्य होते हैं वो 12 से 16 बार सांस लेते हैं, और बच्चे की बात करें तो एक मिनट में 20 बार सांस लेते हैं। अब अलग-अलग जीवों में, हालांकि ये बोटनी का चैप्टर था पर पढ़ रहे थे तो इसी में निपटा दिए। अलग-अलग जीवों में जो श्वसन तंत्र है उसको देखेंगे। मेढक, तो मेढक जब पानी में रहता है तो वो त्वचा से सांस लेता है और धरती पे रहता है तो लंग से। वैसे ही केचुआ स्किन से, तिलचट्टा वायु नलिका या ट्रेकिया से, अमीबा शरीर की सतह से, जानवर, पक्षी या मनुष्य ये लंग से एक जोड़ी जैसे फेफड़े से हम लोग सांस लेते हैं। वैसे ही मछली गलफड़े से, पेड़ पौधे पत्ती में वातंत्र होता है और रात में खुलता है, यानी ये अधिकतर पौधे जो होते हैं वो रात में शोषण करते हैं। तो देखिए फिर क्वेश्चन जो रहेगा वो ऐसे ही रहेगा, अलग जीव अलग जीवों में जो श्वसन तंत्र है वो मेढक, और उसमें बहुत सारे ऑप्शन रहेंगे, तो एक दो बार देखिएगा तो ये भी याद हो जाएगा। मानव प्रजनन तंत्र, रिप्रोडक्टिव सिस्टम से जो क्वेश्चन रहता है वो बहुत डीप में क्वेश्चन रहता है, तो इसको बिना विस्तार से पढ़े कोई ऑप्शन नहीं है, सिर्फ एक क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा और अधिकतर जो प्रीवियस ईयर में है वो वही है। जो प्रजनन का अवस्था होता है वो क्रमानुसार सजाने के लिए देता है। युग्मक जनन, गर्भाधारण, निषेचन, युग्मनज का निर्माण, प्रत्यारोपण और गर्भावस्था। इसको देखिएगा इंग्लिश में आप देख लीजिए, क्योंकि जो शब्द रहेगा हो सकता है कि हिंदी में लिखे या इंग्लिश का ही टर्म दे, तो एक बार खुद से देख लीजिएगा। अब कुछ अध्ययन है, स्टडी है, उससे भी संबंधित क्वेश्चन रहते हैं, जैसे किडनी से अध्ययन क्या कहला जाएगा, नेफ्रोलॉजी, किडनी का अध्ययन। फिर ब्रेन से संबंधित अध्ययन न्यूरोलॉजी, हेयर्स बाल से संबंधित अध्ययन ट्रिकोलॉजी, आई आंखों से संबंधित अध्ययन अपेंथोलॉजी, लंग्स फेफड़ों से संबंधित पल्मोनोलॉजी, टीथ दांत से संबंधित अध्ययन डेंटोलॉजी, ब्लड या खून से संबंधित अध्ययन हेमेटोलॉजी, कीड़े मकोड़े से संबंधित अध्ययन एंटोमोलॉजी, मांसपेशी से संबंधित अध्ययन मायोलॉजी और शैवाल से संबंधित अध्ययन फाइकोलॉजी। कुछ ऊपर भी है। पैंथोलॉजी में क्या चीज का अध्ययन किया जाता है? रोगों के बारे में। टेक्सोनॉमी में वर्गीकरण के बारे में, मिर्मेकोलॉजी में चींटी के बारे में, पोमोलॉजी से फलों का अध्ययन, ओलॉजी से पक्षियों के अंडों के बारे में अध्ययन। तो जो फैक्ट था, फैक्ट में भी जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में पूछ रखा है उन सब क्वेश्चन को मैंने उठाया है। मुश्किल से पंद्रह मिनट लगेंगे और ये टॉपिक का भी रिवीजन हो जाएगा। उसके बाद प्रीवियस ईयर का सेट उठा के देखिएगा। इसमें कोई सिद्धांत नहीं है, किसी बात की विस्तार से चर्चा नहीं है, पर हूबहू ये क्वेश्चन वहां लिखा हुआ मिलेगा आपको। चलिए दोस्तों, तो एक दो बार देखिए, आपको याद हो जाएगा। और आप सबसे रिक्वेस्ट है कि पार्ट वन भी देखिए, क्योंकि उससे जो उसमें कुछ महत्वपूर्ण जैसे डिजीज टॉपिक थे तो उनसे एग्जाम में क्वेश्चन रहता ही रहता है, तो वो पिछले वीडियो में है और ये पार्ट टू है। अब एक और पार्ट आएगा जिसमें बोटनी से संबंधित प्रश्न होंगे, तो उसे भी देख लेंगे। चलिए दोस्तों, तो आप रिवीजन कीजिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद।